समुद्री दुनिया के जीवों का नाम सुनते ही आपके जहन में shark का नाम तो जरूर आता होगा, जिस पर न जाने कितनी मूवी भी बन चुकी हैं। क्या आपको पता है shark की 470 से अधिक प्रजातियां हैं, जिसमें छोटी से लेकर मेगा shark भी शामिल हैं, जिनमें कुछ इतनी रेयर हैं जिसे कुछ रिसर्चर और गोताखोर ही देख पाते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। Number one, the frilled shark. अगर फ्रिल्ड shark के बारे में बात किया जाए तो यह समुद्र की गहराई में पाई जाती है। पहले गोताखोरों को इसके मात्र जीवाश्म ही मिला करते थे और इनका मानना था यह जीव धरती से पूरी तरह विलुप्त हो चुकी है। लेकिन 2004 में कुछ रिसर्चों को एक जीवित फ्रिल्ड shark देखने को मिली। इससे पहले किसी ने इस shark को जिंदा देखा नहीं था। इस shark को समुद्र के गहरे और अंधेरे हिस्से में रहना पसंद है। अगर इनकी शारीरिक बनावट देखी जाए तो उनके मुंह और तैरने का तरीका काफी हद तक सांपों से मेल खाता है। इनके मुंह में 300 से अधिक बारीक नुकीले दांत मौजूद होते हैं, जिनकी मदद से ये दूसरी मछलियों का शिकार करती हैं। आपको जानकर हैरानी होगी, इनका ये नाम इनके शरीर पर नहीं बल्कि लाल रंग के गिल्स की वजह से पड़ा, जो इसे एक डेविल का रूप देते हैं। Number two, swell shark. हमारी लिस्ट में जो अगली shark है इसे स्वेल shark के नाम से जाना जाता है और ये कैट shark की फैमिली से बिलोंग करती है, जो उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका और पूर्वी पैसिफिक ओशियन में पाई जाती है। बात करें इनकी लंबाई की तो ये 43 इंच लंबी और 5 से 10 किलो वजनी हो सकती हैं। ये लगभग 1500 फीट समुद्र की गहराई में पाई जाती हैं और इनका पसंदीदा शिकार छोटी मछलियां होती हैं। ये दिन में काफी सुस्त पड़ी रहती हैं और रात को धीमी रफ्तार पर शिकार को निकलती हैं। इनकी खास बात यह है, ये खतरा महसूस होने पर पेट में बहुत सारा पानी भर लेती हैं, जिससे ये बड़े आकार की दिखने लगती हैं। Number three, basking shark. Basking shark के बारे में बात की जाए तो ब्लू व्हेल के बाद समुद्र में ये दूसरी सबसे बड़ी मछलियों की लिस्ट में आती है। ये काफी दुर्लभ होने के साथ साथ देखने में अजीबोगरीब भी दिखती है। बात करें इसकी लंबाई की तो ये 33 फीट तक लगभग लंबी हो सकती है। इसके गोलाकार मुंह में 5 गिल्स पाए जाते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि बास्किंग shark अपने मुंह को 3 फीट तक खोल सकती है और समुद्र में तैरते समय ज्यादातर समय यह अपना मुंह खुला ही रखती है। इसकी बड़ी वजह यह है इसकी भूख, जिसके चलते यह पूरा दिन कुछ ना कुछ खाती ही रहती है। ऐसे में यह मछली अपने मुंह को खुला रखकर रास्ते में पड़ने वाली छोटी मछलियों को बड़ी आसानी से अपना शिकार बना लेती है। Number four, ninja lantern shark. Ninja lantern shark, ये shark अब तक खोजी गई shark की सबसे नवीनतम प्रजाति है, जिसकी खोज 2010 में हुई थी। गहरे समुद्र में रहने वाली ये shark समुद्र में पाई जाने वाली सबसे छोटी shark भी मानी जाती है। बात करें इसकी लंबाई की तो ये ज्यादा से ज्यादा 20 इंच तक लंबी हो सकती है, जहां नर shark की लंबाई मादा shark से कम होती है। निंजा लैंटर्न shark छोटे केकड़ों और झींगों को अपना शिकार में शामिल करती है।
Number five goblin shark. Sea monster जैसे दिखने वाली इस shark को गॉब्लिन shark के नाम से जाना जाता है। इसको ये नाम इसके शरीर के कारण मिला है, जो दिखने में बहुत ही डरावना लगता है। ये दूसरी shark से बिल्कुल अलग होती हैं, क्योंकि इसकी नाक लंबी और चपटी होती है। इसके जबड़े आगे की ओर बड़े होते हैं, जो शिकार को पकड़ने में इसकी काफी मदद करती हैं। इसकी लंबाई 10 से 13 फीट तक हो सकती है। ये बहुत धीमे तैरती है, लेकिन ये घात लगाकर शिकार करने में माहिर होती है। इन्हें भी विलुप्त प्राय जीवों की लिस्ट में रखा गया है। इसकी औसतन उम्र 60 साल तक होती है। दोस्तों, आशा करते हैं आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।